कि अगें हिइं जचित माना जाता है परंतु यहां पर यह कौर्णर में कीचं नहीं आ रहा है कीचन का जो कॉर्णर है वो अगने वो है पर यह इस्ट फेसिंग यहाँ पर उन्होंने कीचन किया है तो अगर इस प्रकार से आपका अगने कॉर्णर में कीचन नहीं आ रहा है तो वहाँ पर वास्तु के कुछ पॉइंट्स आपको नोट करने जरूरी है यहाँ पर आ सकते है यह अगनेय कॉर्णर है अगनेय कॉर्णर में कीचन नहीं आ रहा है तो हम क्या कर रहा है यहाँ पे रेड कलर का यह कूशन दिया गया है अगनी तत्व को जो पॉजिटिविटी दाता है रेड कलर का यहाँ पेंटिंग यहाँ पे दिख रहा है आपको कि एक रेड कलर का पें artificial red flower जिसको काटे नहीं है तो ऐसे flower रखने से अगने ये corner में positivity आ रही है कभी-कभी आपको दिखा जाता कि अगर अगने corner में toilet bathroom आ रहा है या अगने corner में अगर पानी आ रहा है तो वहाँ पे red color का light या red color का bulb जलाया जाता है पर इस situation में यहाँ पे living area है तो living area अगने ये corner में आ रहा है उस situation में red color का painting लगाना उचित माना जाता है जिस से वहाँ पे energy warm energy जो है वह बनी रहती है अगर आपने ये red color का cushion भी लिया है तो अगने ये corner प्रजोलित रहने से वह भी positivity हमेशा बनी रहती है तो ये सारी चीज़े आप देख सकते हैं कि positivity attract करने के लिए लगाई गई है वैसे ही background में white color आपने यहाँ पे देख सकते हैं अगर अगने ये corner में relate है तो white gray reddish color pinkish color ऐसे color जो है वह warms color जो है वह इस्तहित माना जाएंगा जैसे अगर अगनी के साथ पाणी यानिए कि जल का color जो है वह पानी का color जो है वह blue color में आता है तो शणी का भी है तो अगनी के साथ श्यत कलर ले लिया तो वह अनुचित माना जाएगा वह अगनी को आपको थोड़ा शान्द करेगा तो वह वास्तु में दोश क्रियेट करेगा वैसे ही ग्रीन कलर जो है वह हर्याली का है अगनी और हर्याली यह हर्याली जो है वह भी सीठ कलर में आती है तो हरे रंग की पैंटिंग्स यहाँ पे ना लगाए हरे रंग का सोफा आया हरे रंग की डिजाइन यहाँ पे ना ले अगने कॉर्नर में रेडिष यलो इश पिंकिश जो वाम कलर offer short cut में आपको बताता हूँ जो भी energy सुरिय के किरणों से आने वाले range होती है वही color इसतेमाल वाइक कॉरनर में सुरिय के किरणों से आने वाले range कॉनसे है द्सवाय विया तो सप्तरंग यानि सात रंग इंद्रधनुष्य में रहते हैं पर वैसे ही सूर्य के किरणों में warm lights वाले सारे color आते हैं तो reddish color के tone में जितने भी color आ रहे हैं वो color यहाँ पे इस्तमाल कीजे जो आपको अभी मैसुस हो रहा है cream है brown है या चॉकलिटी जितने भी color है yellowish tone color है यहाँ पे सारे जो color है वो warm color base में आ रहे हैं ऐसे ही color आपके अगने कौर में अगर आपका कीचन नहीं है तो जरूर इस्तमाल करें जिससे आपके घर के दोश कम हो जाएगे वास्तु में positivity आएगी अगनी तत्वा बना रहेगा और आपकी health ठीक रहेगी धन्यवाद